इसमें सवाल ये आ रहा है गडकरी जी कि ये सब तो ठीक है कि आप लोन भी दे रहे हैं उनको, आप इस तरह की परिभाषा भी उनकी जो बदल रहे हैं, लेकिन डिमांड कहाँ है? आज मार्केट में डिमांड नहीं है। हम देख रहे हैं कि लोगों की जो परचेसिंग पावर है वो कम हुई है, इसलिए लोग दुकानों पर जा नहीं रहे हैं। दूसरी तरफ जो इंडस्ट्री आप शुरू भी करवा रहे हैं तो वहाँ पर सप्लाई लाइन्स जो है वो चौक्ड हैं। तो ऐसे में डिमांड को आप कैसे क्रिएट करेंगे, उसके लिए आप क्या कदम उठा रहे हैं?
मुझे लगता है थोड़ी कुछ सक्सेस स्टोरी भी आपको एमएसएमई की बताता हूँ। एमएसएमई की पहले हमारे देश में ये पीपीई किट हम चाइना से अभी बीच में दो महीना पहले हमने स्पेशल फ्लाइट से इंपोर्ट की थी, शॉर्टेज था। आज हमारे देश में तीन लाख से ज़्यादा पीपीई किट डेली बन रही है और ये प्रोडक्शन हम जल्दी ही पाँच लाख पीपीई किट पर डे कर सकते हैं। और अब भारत सरकार को मैंने वाणिज्य मंत्रालय पीयूष गोयल साहब को रिक्वेस्ट की थी कि हमको एक्सपोर्ट करने की भी अनुमति दो, तो आप ये पीपीई किट एक्सपोर्ट होने के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिली है। हमारे यहाँ नागपुर में हमारे एमएसएमई का एक टेक्सटाइल क्लस्टर है ऑरेंज सिटी के नाम से, यहाँ इंग्लैंड पीटर के शर्ट भी यहाँ बनाते थे, तो वहाँ अभी हमने उनको कहा कि आप ये बनाइए, वो दस हजार पर डे पीपीई किट बना रहे हैं और अब वो एक्सपोर्ट के ऑर्डर भी उनको मिले हैं। तो अभी सैनिटाइजर जो था वो बारह सौ रुपये लीटर तक चला गया था। सभी शुगर फैक्ट्री को और मैंने कहा कि आप अल्कोहल बनाते और काफ़ी लोगों को प्रोत्साहित किया। इतना सैनिटाइजर बनने लगा कि अब वो एक सौ साठ रुपये लीटर तक आया है और अभी हम लोग एक्सपोर्ट करने लगे हैं और अभी एक्सपोर्ट की भी परमिशन मिली है। तो मैं आपको एक बताता हूँ, अपॉर्चुनिटी लेनी चाहिए। पीपीई किट में अभी हमारे पीपीई किट एक्सपोर्ट होना शुरू हो गया, सैनिटाइजर एक्सपोर्ट होना शुरू हो गया। इस परिस्थिति में भी हमारे यूनिट ने ये काम अच्छा किया और अभी कर रहे, आगे बढ़ रहे हैं। तो इस प्रकार से निश्चित रूप से मार्केट अभी रेगुलराइज हो रहा है, लोग घर के बाहर निकालना शुरू हुआ है, हमारा ट्रेड बिजनेस इंडस्ट्री शुरू हुई है। और जो माइग्रेंट लेबर की आपने बात की, बहुत से लेबर अब वहां से वापस भी आना चाहते हैं, उनके लिए भी मैंने हमने कहा है कि वहां के कलेक्टर और जहां जाना है वहां के कलेक्टर दोनों को अप्लाई करो। और मैंने मालिकों को कहा है कि आप उनको कोरोना के बारे में जो राज्य सरकार की गाइडिंग प्रिंसिपल है उसका पालन करते हुए उनकी सब प्रकार की व्यवस्था करो, ताकि वो आएंगे तो काम भी शुरू हो जाएगा। नेशनल हाईवे का ट्रैफिक भी शुरू हुआ है, हमारे पोर्ट भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम शुरू हो गया है और इसलिए मुझे लगता है कि काफ़ी बातें अब नियमित रूप से हुई है, जिसके कारण निश्चित रूप से धीरे धीरे डिमांड बढ़ेगी और उसके साथ हमारे उद्योगों का उसके साथ फायदा होगा और रोजगार निर्माण होगा।
जी, आपने ये बात कही है कि सक्सेस स्टोरी, आपने बताया कि सैनिटाइजर का उत्पादन बढ़ा है, पीपीई किट का बढ़ा है, लेकिन कुछ स्टोरीज अलग तरह की भी आई हैं गडकरी जी, अगर आपका ध्यान गया हो। आपने शुरुआत में साइकिल की बात कही थी कि साइकिल दौड़ने लगी है, कल ही जो है वो साइकिल दिवस था। हमने देखा कि उसी दिन एटलस कंपनी, जो भारत की इतनी पुरानी कंपनी, उसका साहिबाबाद में एक जो फैक्ट्री थी वो बंद करनी पड़ी, एक हज़ार से ज़्यादा लोग वहाँ बेरोजगार हो गए। तो इस तरह की खबरें भी आ रही है, इस पर आप किस तरह से ध्यान देंगे?
देखिए, पहली बात तो ऐसी है कि इस बात को निश्चित रूप से स्वीकार करना होगा कि कोरोना का संकट ये नेचुरल कैलेमिटीज के रूप में हम सब के ऊपर आया हुआ है। ये भी बात सच्चाई है कि इसके कुछ परिणाम भी हैं और ये भी सच्चाई है कि पिछले तीन महीने से हमारे कारोबार काफी बड़े प्रमाण में ठप भी बने हुए हैं और इसलिए ये संकट केवल हमारे देश के ऊपर नहीं आया, ये पूरे विश्व के ऊपर आया है। अमेरिका से लेकर जर्मनी से लेकर यूके, स्पेन, इटली तक सब देश इसका मुकाबला कर रहे हैं और इसलिए मैं ये मानता हूं कि ये संकट निश्चित रूप से है, पर इस संकट में पॉजिटिविटी के साथ, आत्मविश्वास के साथ हम इसका सामना करके आगे जाएंगे और आगे जाने की उम्मीद है। जो फैक्ट्री में आज जो परिणाम हुआ है, जल्दी ही वो फैक्ट्रियों में निश्चित रूप से डिमांड भी बढ़ती जाएगी और धीरे धीरे वो शुरू भी हो जाएगी और निश्चित रूप से लोगों के रोजगार उनको वापस मिलेंगे। और दूसरी
बिल्कुल गडकरी जी, ये महत्वपूर्ण बात है कि आप जो है समस्या को स्वीकार कर रहे हैं, क्योंकि समस्या काफ़ी बड़ी है, विकराल है। जो आंकड़े आए हैं कि 12 करोड़ लोग जो है उनकी नौकरी चली गई थी, हालांकि बाद में जब Lockdown में धीरे धीरे करके छूट मिली है तो करीब 2 करोड़ लोग वापस रोजगार में आए भी हैं। तो ये आगे किस तरह से बढ़ाया जाए, इसके लिए आपको क्या लग रहा है कि और ज़्यादा क्या इंसेंटिव देने की ज़रूरत है? क्योंकि जब आप कहते हैं कि कोलेट्रल के बिना आप जब लोन दे रहे हैं तो एक आंकड़ा ये भी आता है कि पहले से ही इनके ऊपर जो है करीब 5 लाख करोड़ की देनदारी बकाया है, तो ऐसे में ये जो पैकेज है उसका वास्तविक असर कैसे पहुंचेगा?
देखिए, पहली बात तो ऐसी है कि मैंने आपको कहा कि पूरे विश्व के ऊपर कोरोना का संकट आया हुआ है, केवल हम लोग उसके लिए सामना कर रहे हैं ऐसा नहीं, ऐसा कौन सा देश नहीं है कि जो सामना नहीं कर रहा। कम अधिक प्रमाण में उसकी तीव्रता हो सकती है और इसलिए संकट को चुनौती के रूप में स्वीकार करो और इसमें भी सफलता मिलाने की कोशिश करो और इसको संकट के ऊपर मात करने की कोशिश करो, यही भाव जगाने की आवश्यकता है। और नेचुरल कैलेमिटी, जैसे कल आपने जिस प्रकार से हमारा तूफान आया हमारे महाराष्ट्र में कोकण किनार पट्टी पर, जिसने नुकसान किया, अब ये संकट है ही, वो दिख रहा है, तो उसको छुपाने का कोई कारण नहीं है।
बिल्कुल।
पर संकट के ऊपर मात करने का एक ताकत, मॉरल हम लोग जनता में निर्माण करें, क्योंकि निराश होकर, हताश होकर, फ्रस्ट्रेशन में जाकर तो हम लोग करेंगे तो पूरी तरह लड़ाई तो हारेंगे ही। और इसलिए अभी काफी बातों को नियमित रूप से चलाना शुरू हुआ है, हमारा एक्सपोर्ट भी शुरू हुआ है और हम लोग और कोशिश करेंगे कि इस निमित्त, जैसे मैंने आपको दो उदाहरण दिए थे सैनिटाइजर और पीपी किट का, वैसे हमारे एक्सपोर्ट हम बढ़ाएंगे और एक्सपोर्ट बढ़ाने के बाद निश्चित रूप से हमारे देश में नई इन्वेस्टमेंट भी आएगी और विशेष रूप से रोजगार भी निर्माण होंगे, ये मेरा विश्वास के साथ मुझे लगता है।